ZEE5 app download करें और देखें पूरे एपिसोड बिल्कुल free.
हमार घर थोड़ा छोटा है मगर सब कुछ एकदम साफ है, एकदम चौचक। आप आराम से बैठ सकते हैं और गिलास भी एकदम चमका के रखते हैं हम। आपको कोनो दिक्कत नहीं होगा। आप कहे तो पानी भी उबाल कर या।
रानी, मुझे कुछ कुछ बताना है आपको, जरूरी बात
लेकिन अब दादी अम्मा से मुलाकात करने से ज्यादा जरूरी और।
है जो मैं कहने की कोशिश कर रहा हूं। बहुत इंपॉर्टेंट बात है रानी। मैं यहां आपको
आरती तो उतारनी पड़ेगी ना दामाद जी की। वो हिचकिचा रहे थे ना, यही लिए हम आ गए। अब पहली बार घर आए हैं तो स्वागत तो करना पड़ेगा ना अच्छे से। Ramadheer ना सही, उनकी अम्मा तो है। और तू का तरीका है दामाद जी से बात करने का है? पति का सम्मान करते हैं, अच्छे से बतियाते हैं उससे। दामाद जी, हमारी बिटिया ना थोड़ी सी पगलाइट है, अगर कुछ हो उल्टी सीधी बात बोल दी हो तो हम आपसे माफी मांगते हैं।
नहीं नहीं प्लीज नहीं, दादी जी आप ये मत कीजिए, आप बस आशीर्वाद दीजिए।
ना बेटा, झुक झुक जी, हमेशा खुश रहो। आपको बहुत ही चिंता रही इसके बारे में, पर आपको देख के तो हम धन्य हो गए। जरूर पिछले जन्म में कोनो अच्छे कर्म किए होंगे जो आप जैसा दामाद मिला।
रानी को गांव लेके जाना है और उसे वहीं पे छोड़ आना है, हमेशा हमेशा के लिए।
अरे तू यहाँ काहे खड़ी है? वहां जाके खड़ी हो ना दामाद जी के बगल में। हम आरती करेंगे तू दोनों की। जा बिटिया, वही तो हर जगह है अब।
अब लग रही है ना राम सीता की जोड़ी।
हमेशा मुश्किल काम करने से डरते आए हो तुम, लेकिन इस बार पीछे हटने का कोई ऑप्शन नहीं है तुम्हारे पास वीर, और जल्द से जल्द उसे अपने घर छोड़कर आ जाओ।
ये तो रानी के मर्द है ना?
हाँ, बहुत ही सुंदर हैं, एकदम राजकुमार के जैसे।
अरे हाँ, सुने हैं अपना रामू है।
हाँ?
जिस घर में काम करता है उसी घर के बड़े बेटे हैं।
अब तुम लोग का पंचायत कर रही हो? हमारे दामाद जी के नजर लगी ना तो चुटिया घसीट के मारेंगे तुम लोगन के। हाँ।
अरे काकी, इतना गुस्सा काहे हो रही हैं? आप तो आरती उतारो बस।
हाँ हाँ, उतार रहे हैं।
हाँ।
आइए दामाद जी, आ बिटिया।
रुकिए, हमारे यहाँ जूता पहनकर घर के अंदर प्रवेश नहीं करते।
रानी बिटिया, पहले दाहिना पैर अंदर रखना। और वीर बेटा आप भी।
ये क्या तरीका था अपने पति से बात करने का? नीचे हॉल तक आवाज सुनाई दे रही थी। इस तरीके की बदसलूकी हम कतई बर्दाश्त नहीं करेंगे।
मासा, जाने दीजिए ना, हम दोनों आपस में।
हम राजपूतों में जबान की कीमत होती है और उसका इस तरह से लड़खड़ाना आपको शोभा नहीं देता। उतना ही बोलिए जितनी आप में सुनने की क्षमता हो। घर की इज्जत बरकरार रखना, अपने परिवार के हित में सोचना एक बात है, लेकिन अपनी मनमानी करना गलत है।
आप घर छोड़कर चली गई फिर भी हम कुछ नहीं बोले। दिग्विजय आपको मनाने गए और आप वापस नहीं लौटी, फिर भी हम कुछ नहीं बोले। दिग्विजय की तबीयत खराब हो गई क्योंकि आप घर वापस नहीं आई, फिर भी हम कुछ नहीं बोले क्योंकि हम जानते थे कि आपका भी दिल दुख रहा है और आपकी कोई गलती नहीं है। लेकिन आज आप सारी हदें पार कर चुकी हैं और ये हम कतई बर्दाश्त नहीं करेंगे।
मासा प्लीज, अब ये हम दोनों के बीच की बात है, हम आपस में सुलझा लेंगे।
अगर बात पति पत्नी के बीच की होती ना तो आवाज हमारे कानों तक नहीं पहुंचती। अगर आप दोनों इस तरह पूरे घर को सुनाकर झगड़ा करना चाहते हैं ना, तो इसमें सबको शामिल भी कीजिए। ऐसी कौन सी बात है जिसकी वजह से आप अपना संतुलन खो बैठी? बोलिए।
Rajmata, आज आपकी जो शिकायत है वो पहली और आखिरी बार होगी और आज के लिए हम माफी मांगते हैं।
इस बार मामला गंभीर है। इन दोनों के बीच कड़वाहट कम नहीं हुई, उल्टा और बढ़ गई है। ये सब इतनी आसानी से नहीं सुलझने वाला।
राजेश्वरी, हम जानते हैं कि तुम्हें तकलीफ पहुंची है, लेकिन वीर को इस घर में लाने का फैसला और बेटा मानने का फैसला तुम्हारा अपना था।
और उस फैसले की सजा आज हम भुगत रहे हैं।
सजा नहीं है ये, तुम्हारी भलाई का नतीजा है कि तुमने उस बच्चे को अनाथ होने से बचा लिया। लेकिन फैसला अब तुम्हारा है। या तो तुम कैकेयी बनकर उस बच्चे के साथ अन्याय करती चलो, या फिर यशोदा बनकर उसे जन्म देने वाली मां से भी ज्यादा प्यार करो। दोनों ही सूरतों में वीर तुम्हारा बेटा ही रहेगा। अब सोचना तुम्हें है कि तुम कैसी मां बनना चाहती हो।
लाई ये हम खा देते। आए आए, बैठे बैठे बैठे। हाँ, इली दामाद बाबू, हम लहिया ना नए जोड़े का स्वागत मिश्री का टुकड़ा खिला के मुंह मीठा किया जाता है। लीजिए।
कहा है ना दामाद बाबू, हमारी बिटिया बचपन से नटखट है, बताई काहे नहीं कि दामाद जी को संग ला रही हो, नहीं तो हम चौचक इंतजाम करके रखते ना।
नहीं नहीं, आप इतना परेशान मत होइए, आपकी मिश्री और बातों की मिठास ही काफी है।
इतने बड़े घर के हैं लेकिन कितने सुशील और नर्म है। हाँ। रानी बिटिया, सच में तेरा टेम आ गया। दीदी, हम चूल्हे पे चाय चढ़ा रहे हैं।
हाँ,
और साथ में पकौड़े भी तल देते हैं, वो भी मूंग दाल के।
वो तला हुआ नहीं खाते।
दामाद बाबू बहुत शर्मीले हैं का, कुछ बोल ही ना रहे हैं।
जी, वो कम ही बोलते हैं, सिर्फ काम की बात।
और वो भी अंग्रेजी में बोलते हैं, एकदम एक नंबर।
रानी, दामाद बबुआ तो देखने में बहुत ही दर्शनीय है और कपड़ा भी देखो कितना मस्त पहने हैं। अब तुम भी ना।
ZEE5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल free.